पानपूर सेक, ओमल हमारे साथ, स्वागत है आपका. आजी, नमस्कार. मैम मुझी आखों की नीचे काले गीड़े हैं और मेरे बाल बहुत जड़ते हैं. ओमुत तो आपकी कितनी हैं? 15, 16, 17. तेंस साथ है मेरी ओमर और मेरी मम्री की ओमर है 25 साथ. उनकी लीवर में बहुत प्राब्लम है किली बढ़ी हुई है और लेक्ट में बहुत में दिक्कत होती है बहुत देर तब बैटी रहती है ठीक है हम दोनों को एक निस्खा बताते है वो दोनों के काम आएगा देखिए एक निस्खा बता रहा हूँ जो मा बेटी दोनों के काम आएगा, आप समझ ले। आपको रोजाना एक नाजिल पानी लेना है और उसमें आदा गिराम गॉन मॉरंगा मिलाकर सफेद वाला, असली वाला, सफेद वाला, असली वाला पी लेना है आपकी दोनों शिकायत है, आपके डार्ड सरकल आपको बालों की परिशानी इसका ठीक होना मुम्किन है और आपकी मम्मी को यही गौन मौरिंगा एक किराम पानी में लीबू पानी में मिलाकर हो जाना एक बार या जाज जादे दो बार पीना यही गौन मौरिंगा लेकिन असली वाला सफेद वाला लेना है और रो मैटेरिल लेना है तो आपकी मम्मी की भी समस्या ठीक होना मुम्किन है पंजाब से अगले कॉलर है जै प्रकाश हमारे साथ स्वागत है आपका अजी इसे बात भी नहीं जाएगा जी जी बहुत मम्मी के लिए बताना आएगी बोलिये बताईए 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 बत मैंना तो पैट बहुत मैंना तो बिलकुल Sबुत सब्सक्राइब ये पसुरिं कें अमे कि बिलकुल लंद नेचे लगे ऑंधर आग प्ल्द," फंधा साल पहले तो मैंनना वो पैट लटक गया है बिलकूल से तो वो बिल्कुल स्टाइट रहता है अभी आपकी आयू कितनी है पचास के अंदर ही है अच्छा वो आपको लैटिन होती है पौटी होती है रोधाना बस वही में तो दिक्कत हो दिया दिक्कत कि तीन तीन गंटा लाइटिंग में बैचना पड़ता है फिर भी लैटिंग कोई दाक्टर बताते है यह अदिम जब एक्सरा होता तो सवार नार्मल और जहें तीसी सदी सूज़ी है कि मलन ज़कल विल्कुल गोल जीसा नहीं नीचे की तरब तो तो बहुता है टाइट रहा थह वह नीचे विल्कुल ज़ह कोई लोड बिलकुल एकदम नीचे टाइट मैं समझ गया आपको आप मेरी बात वह और से सुने हूब देखिए एक तो आपको जब भी पीना है गरम पानी पीना है और पानी भी गरम ऐसा जैसे चाय होती है न कि उसकी यह लेके पिया करें और दिन में पांच बार कम असकम गरम पानी पीना अनिवारी है आपके लिए और तो एक गंटा पैदल चलना आपके लिए जरूरी है वो भी धूप में चल नहीं सकते तो आप बैठी जाए धूप में थोड़ा थोड़ा देर लेकिन टोटल एक गंटा हो जाना चाहिए यह बहुत जरूरी है और आपका तो पूरा निजाम खराब कर दिया है देखिए अल इसमें एक नमक आता है कलोंजी का उसमें 100 ग्राम मिला लें 500 ग्राम अलसी 100 ग्राम कलोंजी का नमक कल्ची को घूनना है और पाउडर बनाना है आधे से एक चमच दिन में दो बार लेना है खाने से पहले गरम पानी के साथ तो आपकी स्वास्थ होना मुम्किन है अर्चुन कि हस्वेंट की उमर है 45 साल और उन्हें बादी बवासीर है उनके मर्स से पूल जाते हैं बहुत जादें बैटने उठें बड़ी विक्कत वो पिर तोसका कोई घरे लून उसका है ठीक है एक तो घर में जो भी वैंजन आप बनाएं उसमें आप अद्रक और लेसन इतना सार डाला करें जो भी खाना बनाये करें और पांच बार गरम पानी पिलाएं उनको दिन में हर कुछ भी खाएं तो एक चमश सौफ जरू खाएं ये घरेलू इलाज है और ये इलाज है कि आप जैतून का नमक ले लें जैतून का नमक और अधा गिराम पानी मिला के रोज एक बार या दो बार उन्हें प्लाय करें उनकी ये परिशानी ठीक होना मुम्किन है तो बिल्कुल उनकी परिशानी ठीक जरूर हो जाएगी क्योंकि उनकी तकलीव बहुत ज़ादा है और आपने एक विश्वास के साथ यहां पे कॉल किया है तो आप से कहना चाहूंगे अर्चना जी आप नुस्के जरूर अपना लिजेगा अगर कोई भी रो माटीरियल मिल करके ही रो माटीरियल लीजेगा और जो नुस्के बताया जाते हैं एक एक बात नोट डाउन कर लीजे क्योंकि लाइफ कारक्रम में बहुत मुश्किल से आप लोगों की कॉल लग पाती है बहुत कीमती वक्त हकीम साहब का होता है जो वह आपके लिए निकाल कर लेके आते ह हाकीम साहब जो बात आती है माजुन आरकेर के बारे में बहुत जादा प्रचलित हो गई है यह तो दवाई युनानी क्योंकि हमारी यह रक्षा ही कर रही है सुरक्षा कवच्छी हमें प्रदान कर रही है जो संक्रमन जो महामारी विश्वभर में फैली हुई है तो हर एक चाहता है कि उसकी रोग्प्रतिरोधक शम्ता इम्यूनिटी बहुत अच्छी रहे बहुत जादा बूस्टप रहे तो क्या जम्रती को को बिमारी नहीं या फिर में मेरी इम्यूनिटी बहुत अच्छी है वो भी सेवन कर सकता है हाँ सही है आपने कहा के दिए इस वक्त तो भारती नहीं पूरे विश्व को इम्मुनिटी की जरूरत है और ऐसे में अगर किसी को यह नजर आ गया कि immunity हमारी हमें किसी भी बीमारी से बचाती है हलांके मैं तो मुद्दतों से कहता हूँ कि immunity हमारी अगर जरुरत के मताबिक ना हो जरुरत की बराबर ना हो तो हमें रोग घेर लेते हैं वरना immunity अगर strong हो तो आप देखेंगे कितने लोग hospital जाते हैं मर्स cancer का होता है लेकिन वो cancer को हरा के आ जाते हैं इसलिए immunity की दवा के लिए मैं सबसे कहता हूँ कि जरूर लें चाहे एक ही खुराक लें रोजाना एक रोटी कम खा लें लेकिन एक खुराक immunity की जरूर लें इस वक्त खुद को बचाना अपने परिवार को बचाना पहली शर्त है तरक्की हम बाद में कर लेंगे पेट भर के खाना बाद में खा लेंगे काम बाद में कर लेंगे लेकिन हमें अपनी सुरक्षा चाहिए अपने परिवार की सुरक्षा चाहिए तो बिल्कुल अगर आप लोग अपने ख्याल रखना चाहते हैं उसके लिए आप लोग माजून आर केर कर सकते हैं बाद दर्शको लाइब कार करम हैं, अगर आप लोग हकीम सह Angeb से बात करना चाहते हैं नुसके जानना जी जी बताइए मैं तो सुन रहा हूँ, आप क्यों नाराज है? आप मैं टीवी पे देख भी हूँ, टीवी पे तो नहीं आ रहा है, ये कुछ तीवी देख रही हूँ पर टीवी पे तो ये छीज नहीं आ रही है, मेरी और रहे मैं मिस्टर इंडिया बन गया शायद ये हफ्ता दस दिन होगे उसको बहुत हातों और पैरों में बहुत ज्यादा कुझली हो रही है ठीक है अच्छा दिखिए एक नस्खा और से सुनिये अलसी भून लीजे थोड़ी सी ज्यादा मत भूनना इसका पौडर बनाईए एक चमच उसको खिलाईए आदा चुटकी सोडा खाने का मिलाकर ऐसी आप रोजाना दो खुराग दे सकते बच्चे की कुझली बहुत जल्द कर रहे हैं? अच्छा जी, मैं लच्छाल साफ. जी, जी. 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 बहुत है, मेरी हस्ट्रेंट्रा और मेरे दोस्ट्रेंट्रा था इनको 5 सल कर ले टाइफाइड हो था मेरे हस्ट्रेंटों. और उसके बाद इनको बीपी हाई होने लग या प्रॉक्टेट्र तो तल प्रॉक्टर ने लाज किया पूरा फिर दूसरे डॉक्टर ने किया सीख्रे से फिर इनका जो ताइफाइड हो थी हुआ था अभी इनके जो पसीने से बद्बू टाइफाइड ही आती है और कंपन बोड़ी में फूरी है और बीपी की द्वाई लेते हैं और प्रॉस्ट्र है और इस ट्वालड गया जी जी आड़ मेरे को बहुत टाइम से गयस बनती है अभी तीन साल से डॉक्ट साथ ने एक में जैकी अपनों ने गोला साहरेड है मैं साहरेड की द्वाई ले रही हूं गया तो हकी में अती हो गई ऐलोपैट्धी हूमोपैट्धी नेट्रस आप सब किया मेरे को तहीं से राहत ने मिली आप मैं एक्टूरंट से उजारा करती आप मैं अलो बैठी तो खाना दी लिए कोई ठोड़ी आप मुझे नफ्रस चीक है आप नाराद है जी अब फिकर ना करें और आप सिर्फ अपना टाइफाइट ठीक करें आपको ठीक होना मुम्क स्वकिन है मेरे बात ग़ह से सुनिए पहले मैं आपके बारे में बात कर रहा हूं लिख लीजे ड़िए भीली द्धनिया थेंसो ग्राम को थनिया इनको powder बनाएं घर में पिसा पिसा या कुछ भी ना ले गौन मौरिंगा असली लेना सफेद वाला सफेद वाला गौन मौरिंगा मिलेगा मुश्किल से लेकिन फाइदा बहुत करता है एक चमश सुबा एक चमश शाम खाएं और वो दवा भी खाते रहें जो आप टाइफाइ अपनी जगा आने लगा हर महीने वह आपकी गोली कम करते जाएंगे और आपके पेट के साथ टाइफाइड का भी ठीक होना मुम्किन है अपने पती को आप कलाउंजी का एक नमक आता है नमक कलाउंजी नमक कलाउंजी उन्हें दीजिए आदा गिराम पानी में मिलाके दो बार पहले एक बारी शुरू करें और यह आप करेंगे तो उनको बहुत फाइदा मुम्किन है अगले कॉलर इंदौर से हैं खुशी हमारे साथ स्वागत है खुशी येस हाई हेलो बताईए सवाल बच्छा आप लिख रहे हैं या नानी लिख रही है कोपी है पैन कपड़ों से तो नहीं लाना कभी हम बैठे रहे हैं आप आए नहीं ठीक है आपने मुझे इंतजार करा दिया वरना लोग मेरा इंतजार करते हैं आप इतनी चोटी प्यारी सी खुशी है कि खुशी के लालच में मुझे इतना इंतजार करना पड़ रहा है वरहल आप लिख सके तो लिखे वरना मैं दूसरा कॉलर ले लूँगा बताओं खुशी जी थैंक यूँ खुशी अपनी मम्मी को कैपसूल टी केर टी फोट टाइगर कैपसूल टी केर सुबा शाम खाने के बाद दीजे पांच बार गरम पानी पिलाईए और अगर वो पैदल चलती हैं तो एक गंटे के लिए धूप में घुमा कर लाया करिए रोज आना इससे आपकी दादी पूरी तरह ठीक होना मुमकिन है बहुत अच्छा लगा बच्चा सबसे चोटे बच्चा लगता है मुझे कहिती उससे सब बढ़े बढ़े बात करते हैं आज पहली बार बच्चे ने बात किये बहुत थैंक यू